Hello everyone and welcome to VinMee Education. तो हमारे पास ये NSEJS 2015 का एक रिडॉक्स का क्वेश्चन है, रिडॉक्स कॉन्सेप्ट का क्वेश्चन है, what is the ratio of number of electrons gained by acidified KMnO4 and acidified K2Cr2O7। Reaction हमें दी हुई है। ये H प्लस का मतलब है कि एसिडिक मीडियम में रखा गया है, ठीक है, मतलब एसिडिक मीडियम में रिएक्शन हो रही है। तो के एम एन देखिए इसमें करना क्या है, यही कई लोगों को समझ नहीं आता। electrons गेन कैसे निकालें, सबसे बढ़िया तरीका है, ये गेम्ड लिख दिया है, टाइपर ने गेम्ड लिख दिया है, गेन्ड है ये, ठीक है। तो चलिए, तो जब आपने एन फैक्टर सबसे पहले पढ़ा था तब आपके टीचर ने क्या डेफिनेशन बताई थी, नंबर ऑफ electrons लॉस्ट और गेन्ड, यही तो डेफिनेशन होती है। एन फैक्टर हम निकाल तो देते हैं किसी का भी, लेकिन असल में उसका मतलब क्या होता है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लॉस्ट और गेन्ड। यही तो सबसे बेसिक डेफिनेशन है आपके पास एन फैक्टर की। तो बस इसमें एक तरह से हमें एन फैक्टर निकालना है क्योंकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन गेन पूछे हैं, दोनों में निकाल लेते हैं, फिर रेशियो तो हम जानती हैं करना। तो इसमें सबसे पहले एम एन का निकालते हैं, तो के का always plus one plus x, x मान लेते हैं एम एन का, plus two into four is equal to zero. Zero क्यों? क्योंकि नेट चार्ज जीरो है, सॉरी माइनस आएगा यहाँ, माइनस टू इंटू फोर क्योंकि ऑक्सीजन का माइनस टू होता है। तो यहाँ आ जाएगा x is equal to plus seven, यानी कि एम एन का मैग्नीशियम का यहाँ हो जाएगा प्लस सेवन, ठीक है, और एम एन टू प्लस में तो ऑब्वियसली प्लस टू ही हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें कितने का चेंज है, फाइव का, तो N factor is equal to five, ठीक है। आगे चलते हैं, K two C R two O seven, तो इसमें क्रोमियम का निकाल लेते हैं, one into two plus two x, two x इसलिए क्योंकि दो क्रोमियम के एटम है इसलिए टू से मल्टीप्लाई किया, plus minus two into seven is equal to zero क्योंकि न्यूट्रल है, तो fourteen minus two is twelve, x is equal to six आ जाता है, तो मतलब यहाँ प्लस सिक्स में है, यहाँ गया प्लस थ्री में, तो एन फैक्टर आ गया थ्री, लेकिन थ्री इंटू टू करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि क्रोमियम के एटम है, दो क्रोमियम के एटम है, ठीक है, K two C R two O seven है, इसलिए टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तो सिक्स। तो यहाँ आ रहा था N F is equal to five और यहाँ आ रहा है N F is equal to six, N F मतलब एन फैक्टर, दोनों का रेशियो कितना हो जाएगा five is to six, so A option is correct.